Kerala और Thrissur के मेरे सभी भाइयों बहनों को Thrissur पूरम पर्व की बहुत बहुत बधाई। Thrissur को केरला की सांस्कृतिक राजधानी के तौर पर जाना जाता है। जहां संस्कृति होती है वहां परंपराएं भी होती हैं, कलाएं भी होती हैं, वहां अध्यात्म भी होता है, दर्शन भी होता है, वहां उत्सव भी होते हैं, उल्लास भी होता है। मुझे खुशी है कि Thrissur अपनी इस विरासत और पहचान को जीवंत बनाए हुए है। श्री सीताराम स्वामी मंदिर वर्षों से इस दिशा में एक ऊर्जावान केंद्र के रूप में काम करता रहा है। मुझे बताया गया है कि आप सभी ने इस मंदिर को अब और भी दिव्य और भव्य रूप दे दिया है। इस अवसर पर स्वर्ण मंदिर गर्भगृह भी भगवान श्री सीताराम, भगवान अय्यप्पा और भगवान शिव को समर्पित किया जा रहा है। और साथियों, जहां श्री सीताराम हो वहां श्री हनुमान न हो, ये बात बनती ही नहीं। इसलिए जब हनुमान जी की 55 फीट ऊंची भव्य प्रतिमा भक्तों पर अपना आशीर्वाद बरसाएगी, मैं इस अवसर पर सभी श्रद्धालुओं को कुंभाभिषेकम की शुभकामनाएं देता हूं। विशेष रूप से मैं श्री टी एस कल्याण रामन जी और कल्याण परिवार के सभी सदस्यों का अभिनंदन करूंगा। मुझे याद है, कई वर्ष पहले जब आप मुझसे मिलने गुजरात आए थे, तभी आपने मुझे इस मंदिर के प्रभाव और प्रकाश के बारे में विस्तार से बताया था। आज मैं भगवान श्री सीताराम जी के आशीर्वाद से इस पावन अवसर का हिस्सा बन रहा हूं। मुझे मन से, हृदय से और चेतना से आपके बीच वहीं मंदिर में होने का अनुभव हो रहा है और वैसा ही आध्यात्मिक आनंद भी मिल रहा है। साथियों, Thrissur और श्री सीताराम स्वामी मंदिर आस्था के शीर्ष शिखर पर तो है ही, भारत की चेतना और आत्मा के प्रतिबिंब भी है। मध्यकाल में जब विदेशी आक्रांता हमारे मंदिरों और प्रतीकों को ध्वस्त कर रहे थे, तब उन्हें लगा था कि वो आतंक के बलबूते भारत की पहचान को मिटा देंगे, लेकिन वो इस बात से अनजान थे कि भारत प्रतीकों में दिखाई तो देता है, लेकिन भारत जीता है ज्ञान में, भारत जीता है वैचारिक बोध में, भारत जीता है शाश्वत के शोध में। इसलिए भारत समय की दी हुई हर चुनौती का सामना करके भी जीवंत रहा है। इसलिए यहां श्री सीताराम स्वामी और भगवान अयप्पा के रूप में भारतीयता और भारत की आत्मा अपने अमरत्व की जयघोष करती रही है। सदियों पहले उस मुश्किल दौर की ये घटनाएं, तब से लेकर आज तक प्रतिष्ठित ये मंदिर इस बात की घोषणा करते हैं कि एक भारत श्रेष्ठ भारत का विचार हजारों वर्ष का अमर विचार है। आज आजादी के अमृत काल में हम अपनी विरासत पर गर्व का संकल्प लेकर उस विचार को ही आगे बढ़ा रहे हैं। साथियों, हमारे मंदिर, हमारे तीर्थ, ये सदियों से हमारे समाज के मूल्यों और उसकी समृद्धि के प्रतीक रहे हैं। मुझे खुशी है कि श्री सीताराम स्वामी मंदिर प्राचीन भारत की उस भव्यता और वैभव को सहेज रहा है। आप मंदिरों की उस परंपरा को भी आगे बढ़ा रहे हैं जहां समाज से मिले संसाधनों को समाज को ही लौटाने की व्यवस्था होती थी। मुझे बताया गया है कि इस मंदिर के माध्यम से जन कल्याण के अनेक कार्यक्रम चलाए जाते हैं। मैं चाहूंगा कि मंदिर अपने इन प्रयासों में देश के और भी संकल्पों को जोड़े। श्री अन्न अभियान हो, स्वच्छता अभियान हो या फिर प्राकृतिक खेती के प्रति जन जागरूकता, आप सभी ऐसे प्रयासों को और गति दे सकते हैं।
मुझे विश्वास है श्री सीताराम स्वामी जी का आशीर्वाद हम सबके ऊपर ऐसे ही बना रहेगा और हम देश के संकल्पों के लिए काम करते रहेंगे। आप सभी को एक बार फिर इस पावन अवसर की बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद।